दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों हम लोग रेलवे ग्रुप डी और हमारे दोस्तों जो alp वाले स्टूडेंट है दोस्तों, इससे हमारे 427 करोड़ रुपए कैसे लूटे हैं दोस्तों भारतीय रेलवे ने। दोस्तों आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए जिससे कि आपको पता चल जाए कि दोस्तों 427 करोड़ रुपये का हमारा घोटाला हुआ है दोस्तों रेलवे में दोस्तों यहाँ पर ग्रुप डी और दोस्तों alp वाले स्टूडेंट से। देखिए मैं आपको पूरा का पूरा बताने वाला हूँ यहाँ पर। देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं एनडीटीवी इंडिया के दोस्तों ऑफिशियल यहाँ पर न्यूज़पेपर पर। दोस्तों इसमें साफ साफ पब्लिश है, देख सक-, आप दोस्तों देख सकते हैं रेलवे ने बेरोजगार से बटोरे 427 करोड़, मेगा वैकेंसी परीक्षा में फीस से हुई दोस्तों कमाई। आपको पता होगा दोस्तों कि रेलवे ने कहा था कि हम लोग यहाँ पर रिफंड भेजेंगे आपको अगर आप हमारी परीक्षा में शामिल होते हैं, ठीक है, और जो लोग यहाँ पर शामिल नहीं होंगे वो यहाँ पर हमारी फीस यहाँ पर वापस नहीं पा पाएंगे। दोस्तों उसी से यहाँ पर रेलवे को 427 करोड़ रुपये दोस्तों हमारी लाभ हुआ है, ठीक है। दोस्तों पूरा वीडियो को देखते हैं हम लोग, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, ठीक है। इसमें बताया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं पिछले साल फरवरी में जब रेलवे ने करीब सवा दो लाख की भर्ती निकाली है, सवा लाख पदों पर दोस्तों भर्ती निकाली है, तो करीब दो करोड़ सैंतीस लाख लोगों ने दोस्तों आवेदन मिले हैं, ठीक है। RTI के जवाब पता चला है कि बेरोजगार से एग्जाम फीस के नाम पर दोस्तों रेलवे ने लगभग 900 करोड़ रुपए लिए हैं। देखिए दोस्तों आपको पता होगा कि दे, दे, दोस्तों यहाँ पर हमारा ग्रुप डी में एक दशमलव नौ दोस्तों लगभग हमारे 2 करोड़ लोग यहाँ पर अभ्यर्थी हमारे यहाँ पर अप्लाई किए थे, ठीक है। दोस्तों हमारे लगभग यहाँ पर 50 लाख के दोस्तों 60 लाख के लगभग हमारे यहाँ पर आपको alp में पता होगा हमारे यहाँ पर अप्लाई किए थे, ठीक है। ये दोस्तों न्यूज़ है हमारी 24 जनवरी की, दोस्तों आप देख सकते हैं। इसमें दोस्तों पूरा का पूरा नीचे पब्लिश है दोस्तों, हम लोग देख लेते हैं पूरा का पूरा जानकारी। इसे बताया गया है रेल मंत्री पीयूष गोयल ने बुधवार को एक बार फिर से बम्पर वैकेंसी की बात कही है, जिसके तहत सवा दो लाख पद हमारे दो लाख बत्तीस हजार बेरोजगारों की भर्ती का ऐलान किया गया है, ठीक है, जो कि दोस्तों आपने कल देख लिया होगा। खबर सुनकर आपको भी दोस्तों लगा होगा कि सरकार अब बेरोजगारों का कितना ख्याल रख रही है, क्योंकि दोस्तों बेरोजगारों से यहाँ पर लाभ हो रहा है इसलिए ख्याल रख रही है, ठीक है। लेकिन अब चौंकाने वाली बात यह है सामने आई है कि पिछले साल की भर्ती परीक्षा में दोस्तों रेलवे ने इन्हीं बेरोजगारों से करीब सवा चार सौ करोड़ रुपये यहाँ पर सवा चार सौ करोड़ रुपए की दोस्तों यहाँ पर कमाई हुई है, ठीक है। आप दोस्तों खुद देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर बताया गया है। पिछले साल फरवरी में जब रेलवे ने करीब सवा लाख पदों पर दोस्तों भर्ती निकाली थी तो लगभग दो करोड़ यहाँ पर सैंतीस लाख आवेदन मिले थे। तो आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पर दो करोड़ यहाँ पर सैंतीस लाख आवेदन मिले थे। काबिलियत के दम पर तमाम चुनौतियों का सामना करते हुए अपने लिए संभावना तलाशते हुए छात्र दूर दराज के इलाकों में अपने अपने सेंटर पहुंचे। दोस्तों आपको पता होगा कि रेलवे ने यहाँ पर कहा था कि आपको परीक्षा देने यहाँ पर बेंगलोर जाना पड़ेगा, चाहे वो आप यूपी से हो तो दोस्तों यहाँ पर दक्षिण तक भी गए हैं और दोस्तों उत्तर के हमारे दक्षिण तक गए हैं, दक्षिण के हमारे यहाँ पर उत्तर तक परीक्षा देने आए हैं, ठीक है।
अब RTI के जवाब में पता चला है कि इन बेरोजगारों से एग्जाम फीस के नाम पर रेलवे ने एक नहीं बल्कि दो नहीं बल्कि 900 करोड़ रुपए दोस्तों यहाँ पर लिए हैं, ठीक है। अब आगे बताया गया है इसमें कि भोपाल की हमारे दोस्तों एक RTI कार्यकर्ता है डॉक्टर प्रकाश अग्रवाल जी दोस्तों, इन्होंने हमारा RTI डाला है, इसमें बताया गया है काफ़ी मशक्कत के बाद हमारा रेलवे ने आंकड़ा दिया है। दोस्तों रेलवे ने बताया है इन्हों कि इसमें रेलवे ने माना है कि परीक्षा फीस के नाम पर करीब एक लाख सत्ताईस हज़ार यहाँ पर कैंडिडेट से उनके खाते में करीब 900 करोड़ रुपए दोस्तों आया है रेलवे को, ठीक है। साथ ही कहा है कि जो परीक्षार्थी उपस्थित इनमें जो दोस्तों परीक्षार्थी उपस्थित हुए उनको यहाँ पर पैसा लौटाना है। दोस्तों रेलवे ने साफ साफ कहा था कि हमारे दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ रुपये लिए गए हैं जनरल वर्ग से, बाकी हमारे एस सी एस टी है दोस्तों यार, और हमारे जो गर्ल्स हैं और दोस्तों ई बी सी है जो हमारे दोस्तों हमारे इन सभी से हमारे ढाई सौ रुपये लिए गए थे, ठीक है। अब दोस्तों रेलवे ने कहा था कि आप लोग परीक्षा में शामिल होंगे तो हम आपको यहाँ पर तीन सौ नब्बे रुपये लौटाएंगे और यहाँ पर दो सौ चालीस रुपये लौटाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों आपको पता है कि जो लोग नहीं शामिल हुए हैं वो पैसा सीधे का सीधा रेलवे के खाते में चला जाएगा और रेलवे को सीधा लाभ हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जो लोग यहाँ पर सही जानकारी नहीं भर रहे हैं उनकी भी दोस्तों पैसे अभी तक रेलवे ने नहीं लौटाए हैं, ठीक है, अगर आपने बैंक जानकारी सही नहीं दी है। नीचे बताया गया है कि रेलवे बोर्ड के सचिव ने एक मंत्री के ओ एस डी के हटाने की मांग खुद ही दोस्तों यहाँ पर हो गया तबादला, ठीक है। यह बताया गया दोस्तों नीचे दरअसल रेलवे ने परीक्षा फीस में दो तरह का प्रावधान रखा था, ठीक है, जनरल और रिजर्व कैटेगरी, ठीक है। आपको पता होगा सामान्य श्रेणी के लिए पाँच सौ रुपये देने थे, जिसमें से परीक्षा में उपस्थित होने वाले को दोस्तों चार सौ रुपये यहाँ पर लौटा दिए जाएंगे, ठीक है। और आरक्षित यहाँ पर जो आपका रिजर्व कैटेगरी है श्रेणी वाले को लगभग यहाँ पर ढाई सौ रुपये, और परीक्षा में उपस्थित होने पर ये पूरे पैसे उनके खाते में रेलवे ने भेजने की शर्त रखी थी, ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता होगा। और जो रेलवे परीक्षा में दोस्तों यहाँ पर उपस्थित नहीं होंगे उनके पैसे पूरे के पूरे रेलवे की तिजोरी में चले जाएंगे। दोस्तों ये बहुत ही बड़ी खबर है, आप सभी के पैसे अगर लोग आप लोग परीक्षा नहीं देंगे तो वो पैसा सीधा रेलवे की तिजोरी में चला जाएगा, ठीक है। दोस्तों नीचे बताया जा रहा है यहाँ पर कि रेलवे बोर्ड के पूर्व सदस्य सुबोध जैन दलील देते हैं कि एग्जाम फीस के पीछे मंशा यही होती है कि एग्जाम में लगने वाला खर्च निकल पाए और नॉन सीरियस छात्र आवेदन नहीं कर पाए। दोस्तों ये तो बात सही है इनकी, क्योंकि कोई बेवजह अप्लाई करता है तो उनके इंतजाम में रेलवे को खर्च करना पड़ता है। परीक्षा फीस लौटा लौटाने के बाद भी आठ सौ सतासी करोड़ हमारे दोस्तों अभी रेलवे की तिजोरी में है और करीब चार सौ सत्ताईस करोड़ रुपए बचे हुए हैं, ठीक है। ये दोस्तों वो बचे हुए पैसे हैं जो लोग दोस्तों रेलवे को लौटाना नहीं है, ठीक है, ये उनका लाभ है। दो करोड़ सैंतीस लाख यहाँ पर छात्रों ने आवेदन किया था, इसमें सामान्य और रिजर्व कैटेगरी के कुल तिरासी लाख अट्ठासी हज़ार छात्र परीक्षा देने दोस्तों नहीं आए। दोस्तों जो परीक्षा देने नहीं आए सीधा सीधा रेलवे को लाभ है ये, और तो इनका पूरा पैसा रेलवे के खाते में ही गया है। रेल मंत्री रे, रेलवे सूत्रों के अनुसार परीक्षा नहीं देने वाले नहीं पहुँचे छात्रों में करीब पचास लाख बत्तीस हज़ार यानी कि साठ फीसदी सामान्य श्रेणी के थे। दोस्तों यहाँ पर सामान्य श्रेणी के थे तो ये एक श्रेणी के छात्र से पाँच सौ रुपये लिए गए हैं, तो अच्छा खासा मुनाफा हुआ है, ठीक है, जिनमें हर किसी ने पाँच सौ रुपये रेलवे के लिए रेलवे ने लिए, ठीक है। तो सामान्य श्रेणी के छात्रों से करीब यहाँ पर दो सौ इक्यावन करोड़ चौंसठ लाख रुपए की दोस्तों आमद हुई है, ये दोस्तों आमदनी हुई है, ठीक है। दो करोड़ यहाँ पर चौंसठ लाख यहाँ पर बताया गया है और यहाँ पर पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो सामान्य श्रेणी के छात्रों से लगभग यहाँ पर दो सौ इक्यावन करोड़ चौंसठ लाख रुपए की आमद हुई है, ठीक है। ये दोस्तों अलग अलग डाटा है। वही अनुपस्थित दोस्तों रहे तैंतीस लाख पचपन हज़ार दो सौ छात्र रिजर्व कैटेगरी थे, उनमें से दो सौ पचास रुपये हर छात्र से रेलवे ने चार्ज किए हैं। तो इनमें रेलवे के खाते में करीब तिरासी करोड़ अट्ठासी लाख रुपए दोस्तों आए हैं, ठीक है। तो दोस्तों नीचे बताया गया है कि लिहाजा फॉर्म भरने के बाद परीक्षा देने नहीं पहुँचे छात्रों से रेलवे की तिजोरी में करीब 335 करोड़ और बावन लाख रुपए आए हैं, ठीक है, जो परीक्षा देने नहीं गए, जो हमारे एबसेंट रहे। दोस्तों ये सीधा सीधा यहाँ पर रेलवे की तिजोरी में पैसा गया है, ठीक है। नीचे बताया गया है भाई रेलवे के मुताबिक परीक्षा में उपस्थित कुल छात्रों की संख्या करीब एक करोड़ तिरपन लाख रही। अब इनका साठ परसेंट भी छात्र सामान्य श्रेणी के माने तो करीब पाँच सौ रुपये में से चार सौ रुपये वापसी के बाद सौ रुपये रेलवे के खाते में जाने थे। तो ऐसे छात्रों की तादाद कभी इक्यानवे लाख अस्सी हज़ार बनती है और सौ रुपये के हिसाब से इन छात्रों के हिसाब से कमाई लगभग इक्यानवे करोड़ अस्सी लाख रुपये होती है, ठीक है। ये कमाई है रेलवे की। नीचे बताया गया है कमाई होती है अस्सी हज़ार बनती है और सौ रुपये के हिसाब से इन छात्रों के हिसाब से करीब इक्यानवे करोड़ अस्सी लाख रुपये होती है। और इन सभी आंकड़ों को जोड़ घटाव कर दें तो फिर अनुपस्थित और परीक्षा में उपस्थित सामान्य श्रेणी से कुल कमाई का आंकड़ा चार सौ सत्ताईस करोड़ और हमारा बत्तीस लाख रुपए सीधा सीधा रेलवे को यहाँ पर मुनाफा हुआ है बेरोजगारों से, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये न्यूज़ हमारी रिपोर्ट कैसी लगी? अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है दोस्तों, अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके यहाँ पर आपकी वेट करूंगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा ऐसा, तो उसको दोस्तों दबा लीजिए, जिससे कि आपको हमारी हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि हम रेलवे की कोई भी दोस्तों यहाँ वैकेंसी हो, कोई भी दोस्तों न्यूज हो, railway group D E L P technician, सबसे पहले दोस्तों आपको मैं प्रोवाइड कराता हूँ। वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। धन्यवाद।